Tally prime 4.0 में मैंने फर्स्ट पार्ट में बताया था कि टैली का किस तरह से हम 4.0 का इंस्टॉलेशन करेंगे। अगर 2.1 से डायरेक्ट आप 4.0 यूज कर रहे हैं और आपने 3.0 या 3.1 को यूज नहीं किया है और डायरेक्ट 4.0 को यूज कर रहे हैं तो इसमें काफ़ी कुछ चेंजिंग आया है 3 पॉइंट से लेकर के 4 पॉइंट तक में। और जैसे कि फर्स्ट वीडियो में मैंने बताया था किस तरह आप इसे इंस्टॉल करेंगे, किस तरह से इसका कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, कैसे कंपनी क्रिएट करने के बाद क्या क्या ऑप्शन आपको इनेबल करना है और कौन सी चीज़ कंपलसरी होगी है। टू स्टेट में अगर आपका एक ही पेन बेस पर दो जीएसटी नंबर है तो उसका रजिस्ट्रेशन इसमें किस तरह से इनेबल करेंगे, अगर क्वार्टरली है तो कैसे करेंगे, मंथली है तो कैसे करेंगे। किसी कारणवश आपका रजिस्ट्रेशन इनएक्टिवेट हो जाता है तो उसे एक्टिवेट या इनएक्टिवेट ऑप्शन को सेलेक्ट किस तरह से करेंगे अपने टैली में, ए टू जेड प्रोसेस के बारे में फर्स्ट पार्ट में मैंने बताया था। सेकंड पार्ट में मैंने बताया था कि इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है लेजर क्रिएट करना। अगर आपने सही सही टैली 4.0 में लेजर क्रिएट नहीं किया, सही ऑप्शन का सिलेक्शन नहीं किया, तो फिर आपका जो है लेजर क्रिएट तो हो जाएगा लेकिन आपका आर वन या टू ए में हमेशा कुछ ना कुछ एरर आता रहेगा। यहाँ तक कि अगर आपने किसी कारणवश लेजर क्रिएट कर लिया और लेजर में कोई भी अल्टर एडिट करना पड़ा और फिर दोबारा से आप उस लेजर का सिलेक्शन करेंगे तो आपका डाटा जो है ऑटोमेटिक टैक्स इनेबल नहीं हो पाएगा। ये सब सारे एरर को किस तरह से ठीक करना है उसके बारे में मैंने पार्ट टू में बताया है, कैसे लेजर क्रिएट करना है टैक्सेबल, टैक्स लेजर कैसे क्रिएट करना है, कॉमन लेजर क्रिएट कैसे करना है, अगर विदाउट इन्वेंट्री एंट्री करते हैं तो उसके लिए कौन सा लेजर आपको 4.0 में क्रिएट करना पड़ेगा, और विथ इन्वेंट्री एंट्री लेते हैं तो उसके लिए कौन सा लेजर क्रिएट करना पड़ेगा, टैक्स से लेकर टैक्सेबल लेजर तक, सन्ड्री डेप्टर और सन्ड्री क्रेडिटर से लेकर इनडायरेक्ट एक्सपेंस से लेकर ए टू जेड लेजर के बारे में पार्ट टू में मैंने बताया। अब थर्ड पार्ट में मैं आपको बताऊंगा टैली 4.0 में वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो है स्टॉक से रिलेटेड। इसमें क्या है कि पहले मैं दो तीन ऑप्शन आपको समझा देता हूँ। ये आपका स्टॉक आइटम है और स्टॉक आइटम में आप देख सकते हैं ये ग्रुप है, ये एसेसरीज है, कुछ कुछ कंप्यूटर है और यहाँ पे कुछ लैपटॉप है। ओके, अब यहाँ पे आपको एग्जांपल के साथ समझना है। और नीचे है ये प्रिंटर, प्रिंटर है। अब यहाँ पे देख लीजिए ये चार ग्रुप हैं इसके, एक एसेसरी, कंप्यूटर, लैपटॉप और प्रिंटर। प्रिंटर जितना भी इसका एच एस एन कोड और रेट सेम है, लैपटॉप का एच एस एन कोड तीनों का सेम है और ये परसेंटेज भी, कंप्यूटर का एच एस एन कोड और इसका परसेंटेज भी, और यहाँ इससे ऊपर एसेसरीज का एच एस एन और परसेंटेज सब कुछ है। यहाँ पे चार पार्ट में बटा हुआ है। अब यहाँ पे हम चलते हैं स्टॉक बनाते हैं, स्टॉक क्रिएट करेंगे। इसके लिए मुझे यहाँ क्रिएट में जाना है और यहाँ पर मुझे ये ग्रुप क्रिएट कर लेना है। मुझे ग्रुप कौन सा क्रिएट करना है, पहला एसेसरीज का, और यहाँ पे इसे प्राइमरी रखेंगे, इसे बेस्ड ऑन क्वांटिटी को यस करेंगे। और यहाँ पर अगर हम स्पेसिफाई कर देते हैं और ये एच एस एन जो है यहाँ ग्रुप में दे देते हैं। ये ऑप्शन आपको कहाँ नहीं था, तो 2.1 में नहीं था, tally prime 2.1 में नहीं था। और यहाँ पे स्पेसिफाई कर देंगे, टैक्सेबल कर देंगे और ये कितना परसेंट है, 12%, इसे हम 12% कर देंगे और इसे हम सेव कर देंगे। पहला बन गया मेरा ग्रुप। दूसरा ग्रुप हम यहाँ से क्रिएट करेंगे स्टॉक आइटम का, कंप्यूटर। इसको भी हम यस करेंगे और यहाँ से इसको हम स्पेसिफाई कर देंगे और इसका एच एस एन क्या है, ये है seven four eight five, okay. और यहाँ पे ये दे देंगे हम कंप्यूटर और यहाँ पर फिर हम क्या करेंगे, स्पेसिफाई करेंगे और ये कितना परसेंट है, अट्ठाईस परसेंट, ये ले लेंगे और इसे भी हम सेव कर देंगे। और उसके बाद हम ले लेते हैं लैपटॉप। लैपटॉप का ग्रुप एक बनाते हैं, यस करेंगे, स्पेसिफाई करेंगे और इसका एच एस एन कोड क्या है, सिक्स जीरो फाइव फोर और ये, ये आपका लैपटॉप हो गया। स्पेसिफाई करेंगे यहाँ पे और ये कितना परसेंटेज हो गया, अठारह परसेंट, इसे भी हम सेव कर देंगे। उसके बाद हम आ जाएंगे कहाँ पर, प्रिंटर का एक ग्रुप बनाएंगे, इसको भी यस कर देंगे, स्पेसिफाई करेंगे, इसका H S N nine five eight five printer, ये हो गया। टैक्सेबल ये कितना परसेंट है, पाँच परसेंट ले लेंगे। अब ये चार ग्रुप बन गया यहाँ पर स्टॉक का। अब हम यहाँ पे आइटम क्रिएट करेंगे। एग्जाम्पल के लिए मान के चलिए मैं फर्स्ट आइटम यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ, ओके, और यहाँ पे ईयरबड दे दिया। ईयरबड कहाँ है, एसेसरीज के अंदर। इसका एच ये भी ले लिया मैंने, रेस्ट नेम भी ले लिया, ठीक। अब यहाँ पे चार ऑप्शन है, तो ये एसेसरीज में आता है। जैसे ही हम यहाँ पे एसेसरीज सेलेक्ट करेंगे तो आपको ये सब कुछ भी फुलफिल करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ऑटोमेटिक हो गया है। यहाँ पे आपको यूनिट क्रिएट कर लेना है पीस में, या जिसमें आप सेल करते हैं क्वांटिटी अपना यू क्यू सी, वो आप अपने हिसाब से आप बना लेंगे और इसे सेव कर देंगे, ओके। ये देख लीजिए ऑटोमेटिक, सिर्फ आपको यहाँ पर आइटम लिखना है, ये ऑटोमेटिक ले लेगा, ओके। इसी तरह से आ जाइए आप यहाँ पर भी एक देख लीजिए, दूसरा आइटम डेल का, और यहाँ पे सेव कीजिए। फिर यहाँ पे आ जाइए, ये कंप्यूटर में है, पीस में दें, ये बाकी सब कुछ आपका देखिए फुलफिल हो गया है, सेव कर दे सकते हैं।
यहाँ से आ जाइए, फिर इसी तरह इसको ले लीजिए, इसको ले लीजिए। और अगर अब आप चाहते हैं कि मैं इससे भी ज़्यादा स्पीड में वर्क करूँ मैनुअल, तो आप यहाँ से आ जाइए आइटम में। आइटम में आने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ से मल्टीपल मास्टर में जाइए और ये देखिए मल्टीपल क्रिएट ऑप्शन आ गया। अब आपको करना है यहाँ से क्या, मान के चलिए एसेसरीज है तो एसेसरीज वाला हम सेलेक्ट कर लेंगे आइटम। और यहाँ से क्या करना है मुझे, हार्ड ड्राइव ये है, यहाँ हार्ड ड्राइव लेंगे और पीस में करेंगे और ये सेव करेंगे। फिर इसी तरह से एस एस डी लेंगे, देंगे पीस में, फिर सेव करेंगे। इस तरह से रैम लेंगे, फिर यहाँ से कूलिंग फैन लेंगे, फिर यहाँ से मदरबोर्ड लेंगे अगर मैनुअली करना है तो उसके लिए, और नहीं इंपोर्ट करना है डायरेक्ट तो इंपोर्ट का किस तरह से प्रोसेस होगा उसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, आप देख सकते हैं वहाँ से। इस तरह से आप इसको अगर सेव कर लेंगे और फिर आप इसको जा कर के चेक करेंगे तो ये देख लीजिए सब कुछ ऑटोमेटिक यहाँ पर लेते जा रहा है, कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ऑटोमेटिक सेव हो गया। देखिए सब कुछ आ गया ऑटोमेटिक। इस तरह से आप फिर और अदर का ले लीजिए, फिर क्रिएट कीजिए। अब यहाँ से मान के चलिए कंप्यूटर का, एक का कंप्यूटर का तो मैंने कर दिया था, अब ये एच पी रह गया था, यहाँ से इसको ले लेंगे पीस में, फिर दूसरा मॉनिटर ले लेंगे पीस में, ये भी दोनों भी हो गया। फिर आप मल्टी पर चले जाइए, क्रिएट कीजिए। अब इसके बाद लैपटॉप रह गया, एक लैपटॉप का क्रिएट कर लिया था, अब एक और दो और रह गया, तो यहाँ से हम इसे ले लेंगे और यहाँ से इसे ले लेंगे, ये भी आपका हो गया। फिर मल्टी क्रिएट पे जाइए, अब आपके पास रह गया क्या, प्रिंटर। प्रिंटर का ले लीजिए यहाँ से, ये प्रिंटर हो गया। फिर यहाँ से ये प्रिंटर का आइटम क्रिएट कर लीजिए पीस में, और फिर यहाँ से स्कैन ये क्रिएट कर लीजिए, ये भी हो गया आपका, मतलब लैपटॉप एचपी का हो गया, सैमसंग का हो गया। और ये डेल ले गया तो डेल का भी आप क्रिएट कर सकते हैं यहाँ से, फिर जा कर के यहाँ से सेव कर लीजिए। इस तरह से आप देख लीजिए कि इतना जल्दी आपका जो है ये हो चुका है। अगर आपको लग रहा है कि इससे नीचे भी करना है, इस तरह से जो भी आपको चाहिए जहाँ तक, वो आप एक ही बार में यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं।
यहाँ से जा कर के आप अल्टर में चेक भी कर सकते हैं कि आपका सही सही क्रिएट हुआ कि नहीं। कूलिंग फैन देख लीजिए, सब कुछ आ चुका है। कोई प्रिंटर वाला ले लीजिए स्कैनर का, ये देखिए सब कुछ ऑटोमेटिक फिट हो गया। मतलब इस तरह से आप बहुत ही आसानी से ये इसे क्रिएट कर सकते हैं। और इसका रिपोर्ट भी आपको बिल्कुल एच एस एन वाइज और परसेंटेज वाइज भी आप जनरेट कर सकते हैं। इस तरह से हम बहुत ही आसानी से स्टॉक क्रिएट कर सकते हैं। ये तो हो गया आपका मतलब ये H S N wise group बना करके। और अगर आप जनरली जिस तरह से क्रिएट करते हैं स्टॉक वो भी आप कर सकते हैं। जैसे कि स्टॉक आइटम में यहाँ से जाएंगे, मान के चलिए ये यूएसबी हब बना रहे हैं, इसे प्राइमरी के अंदर ही रखते हैं और पीस में देते हैं। तो यहाँ से आपको फिर ए टू जेड स्पेसिफाई करना पड़ेगा एक एक करके। तो अगर आप ज़्यादा आपके पास स्टॉक आइटम है तो उसे आप इंपोर्ट भी कर सकते हैं। और स्टॉक आइटम कैसे इंपोर्ट करेंगे इसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, वहाँ से जा कर के आप देख सकते हैं। एक्सेल में फॉर्मेट बना करके बिल्कुल इसी तरह से, और डायरेक्ट टैली में प्राइम 4.0 में इंपोर्ट भी कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल पहले की तरह है। तो यहाँ से हम बहुत ही आसानी से स्टॉक आइटम भी इंपोर्ट कर सकते हैं। तो अभी तक में आपका चार ऑप्शन हो गया। पहले वीडियो में मैंने बताया था कि किस तरह से हम लेजर क्रिएट करेंगे, कंपनी जनरेट करेंगे, उसका कॉन्फ़िगरेशन कैसे करेंगे, फिर बताया लेजर, आज बताया मैंने स्टॉक आइटम। नेक्स्ट वीडियो में अब हम एंट्री किस तरह से उसकी करेंगे और उसका कहाँ कहाँ क्या इफेक्ट आने वाला है tally prime 4.0 में, उसके बारे में हम डिटेल में आपको बताएंगे।